जनवरी में बर्फ से लदा नजर आने वाला कश्मीर नए साल के सत्रह दिन बीत जाने के बाद भी सूखा पड़ा है। चिल्लई कलां के बीस से पच्चीस दिन गुजरने के बाद भी घाटी में बर्फबारी होती नहीं दिख रही है। इसका बड़ा असर पर्यटन पर देखने को मिल रहा है। इन दिनों गुलमर्ग, पहलगाम में होटल पर्यटकों से भरे रहते थे, लेकिन इस बार कम ही पर्यटक नजर आ रहे हैं। बर्फ की उम्मीद में दोनों पर्यटन स्थलों पर पहुंचे देश और देश के बाहर से आए पर्यटक निराश होकर लौट रहे हैं। बर्फ के सूखे के बीच पर्यटकों के लिए सिंथन टॉप उम्मीद की किरण बना है। सिंथन टॉप बारह हजार पाँच सौ फीट की ऊंचाई पर स्थित एक बर्फ से ढकी पर्वत चोटी है, जो दक्षिण कश्मीर में अनंतनाग को कोकेरनाग के माध्यम से Jammu क्षेत्र में किश्तवाड़ से जोड़ती है। दक्षिण कश्मीर के इस पर्यटन स्थल पर कुदरत मेहरबान हुई है। यहाँ पूर्व से हुई बर्फबारी के दौरान अभी भी काफी बर्फ जमी है। इसे देखने के लिए पर्यटक यहाँ पहुंच रहे हैं, जिससे सिंथन टॉप घूमने के नए ठिकानों के तौर पर उभर रहा है। सिंथन टॉप पहुंचे पर्यटक खुश नजर आ रहे हैं। इनमें से एक पर्यटक का कहना है कि वह काफी समय से जनवरी का इंतजार कर रहे थे कि कब ये महीना आए और वो कश्मीर में बर्फ गिरती देखें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब वो घर लौटना चाह रहे थे, लेकिन जब सिंथन टॉप का पता चला तो वो यहाँ आ गए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।